हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं Hindustan Aeronautics Ltd के बारे में। और दोस्तों, हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस कंपनी के शेयर के अंदर हमें पिछले कुछ दिनों से गिरावट क्यों देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों, मैं वीडियो को शुरू करूं उससे पहले आप सभी लोगों से जानना चाहता हूं कि क्या आपके पास में Hindustan Aeronautics Ltd का शेयर है या फिर नहीं है। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने आपके सामने एक स्क्रीन ओपन कर रखी है और यहाँ पे हमने कंपनी का जो पिछले एक महीने का रिटर्न का रिपोर्ट है वो निकाल रखा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि पिछले एक महीने में कंपनी ने अपने निवेशकों को फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है। और अगर आप इस रिपोर्ट को और ध्यान से देखेंगे तो ये पाएंगे कि चार जून दो हज़ार चौबीस से अट्ठारह जून दो हज़ार चौबीस तक इस कंपनी के शेयर के अंदर हमें अट्ठाईस परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। अब दोस्तों, पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि आखिर ये तेज़ी क्यों आई है। तो जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हमारे जो रक्षा मंत्री हैं दोबारा से राजनाथ सिंह जी बने हैं और इस समय पर राजनाथ सिंह जी जो हैं ये डिफेंस सेक्टर की सारी कंपनियों के ऊपर बहुत ही ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। इसके अलावा हमारी जो गवर्नमेंट है अब डिफेंस सेक्टर के अंदर एक्सपोर्ट पर भी बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। तो इसी कारण से जितनी भी डिफेंस सेक्टर की कंपनियां हैं उन सब कंपनियों के अंदर आपको शेयर में तेज़ी देखने को मिली होगी। चलिए दोस्तों, एक बार हम दोबारा से स्क्रीन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि राजनाथ सिंह जी दोबारा से डिफेंस मिनिस्टर बन गए हैं, तो आप देख सकते हैं कि ये तेज़ी हमें चार जून दो हज़ार चौबीस से अठारह जून दो हज़ार चौबीस तक देखने को मिली है। अब दोस्तों, इसके बाद में कंपनी के शेयर के अंदर हमें अठारह जून दो हज़ार चौबीस से इक्कीस जून दो हज़ार चौबीस तक की रिपोर्ट निकाली जब हमने, तो हमने ये पाया कि कंपनी का जो शेयर है ये सात परसेंट तक नीचे गिर गया है। अब आपके मन में ये हो सकता है कि भाई गवर्नमेंट जो है फुल फोकस कर रही है डिफेंस सेक्टर पे, तो ये शेयर सात परसेंट कैसे नीचे गिर गया है। तो दोस्तों, यहाँ पे जो ज़्यादा चांसेस हमें लग रहे हैं, ज़्यादा चांसेस यही लग रहे हैं कि कंपनी के अंदर लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग की है, जिस कारण से कंपनी के शेयर के अंदर हमें यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। बाकी आप लोग किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने financial adviser की सलाह जरूर ले लीजिएगा और खुद भी एक बार डिटेल में अच्छे तरीके से रिसर्च और स्टडी जरूर कर लीजिएगा। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए और मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नए वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।